एक पति दो बीवी। एक साहूकार था और उसकी दो पत्नियाँ थीं। एक बहुत काली थी और एक बहुत गोरी थी। जो गोरी थी उसको अपने गोरेपन का बहुत घमंड था और जो काली थी वह बहुत भोली थी। उन दोनों में एक समानता थी कि उन दोनों को कोई औलाद नहीं थी। साहूकार बहुत दुखी रहता था क्योंकि उसको लगता था कि मेरी भी कोई संतान होनी चाहिए। साहूकार अपनी दोनों पत्नियों से बहुत प्यार करता था, पर साहूकार की फेवरेट पत्नी गोरी वाली थी, लेकिन उसने कभी भी दोनों पत्नियों में भेदभाव नहीं किया। साहूकार की जो गोरी पत्नी थी वह बहुत घमंडी और झगड़ालू थी। घर के सब काम साहूकार की काली पत्नी से करवाती थी और वह बेचारी सब काम कर लेती थी, पर साहूकार को कुछ नहीं बताती थी। एक दिन साहूकार की दोनों पत्नियों का बहुत बड़ा झगड़ा हुआ और साहूकार की गोरी पत्नी ने काली पत्नी को घर से निकाल दिया। काली पत्नी ने साहूकार को सारी बातें बताई और साहूकार उसे कहने लगा कि मैं तुम्हारे लिए अलग घर बना दूंगा, तुम उस घर में रहना। फिर साहूकार ने घर के सामने ही छोटा घर बनाया और उस घर में काली पत्नी को रहने बोला। एक दिन साहूकार दूसरे राज्य में घूमने के लिए जा रहा था तो उसने अपनी दोनों पत्नियों से कहा कि तुम दोनों को क्या क्या सामान चाहिए मुझे बता दो, मैं तुम दोनों के लिए लेकर आऊँगा। तब साहूकार गोरी पत्नी के पास गया और उसे कहने लगा कि तुम्हें बाजार से क्या चाहिए? तो वह बोली, मुझे मेकअप का सारा सामान चाहिए। फिर वह काली पत्नी के पास गया और उससे कहने लगा कि तुम्हें बाजार से क्या चाहिए? फिर वह साहूकार से बोली कि मुझे एक छोटा बंदर चाहिए। वह बोला कि ठीक है, मैं लेकर आऊँगा। कहकर साहूकार वहाँ से चला गया। अगले दिन साहूकार दूसरे राज्य गया और उसने वहाँ से सारा सामान ले लिया।
और अपनी दोनों पत्नियों का उनका सामान दे दिया। साहूकार की काली पत्नी उस बंदर को देखकर बहुत खुश हुई। वह बंदर उसका सारा काम करता था, उसके साथ खेलता भी था। वह काली पत्नी उस बंदर को अपने बच्चे जैसा प्यार करती थी। एक दिन अचानक काली पत्नी बहुत बीमार हुई, पर उसे देखने साहूकार नहीं आया। वह बंदर को बहुत गुस्सा आया और वह साहूकार के घर चला गया। साहूकार से कहने लगा कि मेरी माँ को देखने आप क्यों नहीं आए? बंदर के डांटने के बाद अगले दिन साहूकार पत्नी को देखने के लिए घर आता है। दवाई और खाने पीने की चीज़ें देकर चला जाता है। वह उस बंदर को बताती है कि मुझे संतान होनी चाहिए थी। वह बंदर उसको बोलता है कि आप टेंशन मत लो, आपको संतान ज़रूर होंगी, मैं भगवान से प्रार्थना करूँगा। अगले दिन वह बंदर घर से गेहूँ का आटा लेकर मंदिर जाता है और गेहूँ के आटे को गूंथता है और उसमें दो आँखें, एक नाक, दो हाथ, दो पैर ऐसे बनाता है और भगवान से प्रार्थना करता है। भगवान उस बंदर की प्रार्थना सुनकर उस आटे और वह बंदर उस बच्चे को लेकर बहुत खुश हो जाता है। बच्चे लेकर काली पत्नी के गोद में दे देता है। काली पत्नी उस बच्चे को देखकर बहुत खुश हो जाती है, बंदर का शुक्रिया करती है। साहूकार को खबर मिलती है कि काली पत्नी को बच्चा हो गया। साहूकार बहुत खुश हो जाता है, उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता। ढोल नगाड़े लेकर घर जाता है, उसे घर आने के लिए कहता है और साहूकार उस गोरी पत्नी को घर से निकाल देता है और काली पत्नी को अपने पास रख लेता है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि कभी भी किसी बात का घमंड नहीं करना चाहिए। धन्यवाद।